हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Oppo F17 and Oppo F17 Pro के नोटिफिकेशन से रिलेटेड कुछ सेटिंग्स के बारे में। आप लोगों ने नोटिस किया हो कि भाई हमारे फ़ोन में जब भी हम नया फ़ोन परचेज़ करते तो बैटरी परसेंटेज शो नहीं होता, नेटवर्क स्पीड शो नहीं होता, सिम लोगो शो नहीं होता, इस टाइप की नोटिफिकेशन हमारे फ़ोन में नहीं आती है। तो उन सेटिंग को आप लोग किस टाइप से सेट कर पाएंगे सब हम इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो के साथ बने रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते। सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करें। यहाँ पे आप लोगों को नोटिफिकेशन एंड स्टेटस वाली सेटिंग में आ जाना है और यहाँ पे आप लोग को बहुत सारी यहाँ पे जो है लोगों से रिलेटेड सेटिंग्स मिल जाती है। जैसे कि फर्स्ट वाला ऑप्शन है हमारा बैटरी परसेंटेज का, यहाँ पे बैटरी परसेंटेज आप लोग शो करा सकते हैं। सो रियल टाइम नेटवर्क स्पीड यहाँ पे आप लोग ऑन कर सकते हैं इसको। वर्तमान में जो भी आप लोग को स्पीड मिलेगी इंटरनेट की यहाँ पे आप लोग को शो हो जाती है। और यहाँ पे नोटिफिकेशन प्रॉम्प्ट पे क्लिक करके आप लोग इसको आइकॉन कर दीजिएगा। और नोटिफिकेशन बार से रिलेटेड यहाँ पे आप लोग को सेटिंग्स मिल जाती है, जैसे कि डिस्प्ले नोटिफिकेशन लाना चाहते हैं, लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन लाना चाहते हैं, आप लोग इसको ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है आप लोग जितना भी डाटा यूज़ कर रहे हैं वो भी आप लोग यहाँ पे अपने नोटिफिकेशन पैनल में ला सकते हैं। और नीचे कुछ अदर नोटिफिकेशन से रिलेटेड सेटिंग हमें यहाँ पे मिल जाती है। और अगर आप लोग को फ़ोन में जो है एप्लीकेशन को परमिशन देना है तो यहाँ पे आप लोग जो है मैनेज नोटिफिकेशन पे क्लिक करें, मतलब कि नोटिफिकेशन वाली परमिशन देना है तो आप लोग को मैनेज नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कोई भी एक एप्लीकेशन को परमिशन दूंगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने क्रोम पे क्लिक किया और इसका नोटिफिकेशन अलाउ कर दिया, तो मेरे फ़ोन में इसकी नोटिफिकेशन आते रहेगी। क्रोम में जो भी होता रहता है उसकी नोटिफिकेशन मुझे यहाँ पे प्राप्त होते रहती है। और नीचे कुछ और भी नोटिफिकेशन यहाँ पे दिया रहता है जो कि आप लोग जो है अपने हिसाब से जो है इसको सेट कर सकते हैं। इस टाइप से आप लोग अपने Oppo F17 and Oppo F17 Pro की नोटिफिकेशन सेटिंग को सेट कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। Jai Mata Di.